स्वागत है दोस्तों आपका ई कॉमर्स कोर्स के इस अमेजिंग वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि ई कॉमर्स की शुरुआत कैसे हुई, उसकी हिस्ट्री के बारे में कुछ जानेंगे, क्योंकि दोस्तों ई कॉमर्स का कोर्स आप इस वजह से सीख रहे हैं क्योंकि आप इस इंडस्ट्री के अंदर एक्सपर्टाइज हासिल करना चाहते हैं, इसके मास्टर बनना चाहते हैं। और किसी भी इंडस्ट्री में अगर आप मास्टरी करना चाहते हैं, कोई भी कोर्स अच्छे सीखना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली उसकी शुरुआत कैसे हुई उसके बारे में भी आपको कुछ पता होना चाहिए, तभी आप नॉर्मल लोगों से हट के एक एक्सपर्ट या प्रो कहलाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये ई कॉमर्स का पूरा कोर्स आपको बहुत ही अमेजिंग लग रहा होगा और इसको पूरा ज़रूर करना, बिकॉज इसको करने के बाद ई कॉमर्स इंडस्ट्री से रिलेटेड जॉब, फ्रीलांसिंग, बिजनेस कुछ भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पर आए देखते हैं दोस्तों शुरुआत कैसे हुई ई कॉमर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले सबसे पहले 1971 अमेजॉन से भी कई साल पहले, मतलब दसियों साल से भी पहले, क्योंकि वो तो 1995 है, 96 में अमेजॉन आया था और हम बात कर रहे हैं 1971 की। तो आज से अगर देखा जाए, आज से अगर देखा जाए तो लगभग 24 और 30, मतलब 50 साल से भी पहले, 50 साल से पहले ई कॉमर्स की शुरुआत होने लग गई थी। तो दोस्तों कुछ स्टूडेंट्स जो सैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर उन्होंने एक अर्पा नेट करके यूज़ करा, जैसे हम क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर ये यूज़ करते हैं आज की डेट में, वैसे अर्पा नेट करके उन्होंने यूज़ करा, ठीक है, बाय सेल करने के लिए मैरिजुआना। अब ये उन्होंने एक कॉलेज के अंदर उस समय सोचिए कि उन्होंने इतना दिमाग लगाया कि उस चीज़ को उस समय जिसमें मतलब ना टेक्नोलॉजी थी इतना कुछ और इतना लोगों को जानकारी भी नहीं थी, नॉलेज भी नहीं थी, पढ़ाई भी नहीं थी, तब उन्होंने इस चीज़ को पहली बार ट्राई करा कॉलेज के अंदर। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं 1979 की, जहां पर पहला फर्स्ट कमर्शियल ट्रांजैक्शन, हम ट्रांजैक्शन की बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। तो first commercial transaction was made online, पहली बार कमर्शियल ट्रांजैक्शन ऑनलाइन करा गया था। तो ये जो ट्रांजैक्शंस था ये इन्वॉल्व करता है सेल की, मतलब सेल करा गया एक string album from a company जिसका नाम था नेट मार्केट, ठीक है। तो ये पहली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात हो रही है ई कॉमर्स इंडस्ट्री की हिस्ट्री की। अब यहां पर हम आगे बात करते हैं तो दोस्तों उसके बाद आता है 1994, हम बहुत क्लोज आ गए हैं जब इन सब चीजों की कमर्शियल लेवल पे शुरुआत हुई थी। तो 1994 में फर्स्ट एवर, अब हम क्या बात कर रहे हैं, वो फर्स्ट ट्रांजैक्शन थी। अब हम बात करें फर्स्ट एवर ऑनलाइन परचेज की, मतलब प्रॉपर कोई चीज खरीदी गई है, डिलीवर करी गई है। Purchase was made in 1994, ठीक है, और वो एक स्टिंग सीडी की परचेज करी गई थी, एक पूरा प्रॉपर परचेज करा गया था प्रोडक्ट 1994 में एक वेबसाइट से। अब हम अगर बात करें 1995 जिसने हिस्ट्री बना दी, और वो हिस्ट्री बनाने वाला जो पर्सन था वो अमेजॉन का मालिक, जिसने अमेजॉन लॉन्च करा था, जेफ बेजोस, उन्होंने लॉन्च करा था ये बी टू, ये जो, ये जो आप प्लेटफॉर्म आज बी टू बी हम जिसको अमेजॉन को बोलते हैं, वो बी टू बी नहीं था, ठीक है, वो एक नॉर्मल प्लेटफॉर्म था, ठीक है, जो जहां पर जो आज की डेट में वर्ल्ड का सबसे बड़ा मार्केट प्लेस है, बट उस समय वो एक देखा जाए तो बिजनेस टू कस्टमर वाली वेबसाइट थी किताबों की, जहां पर किताबें, अ, डाली, वेबसाइट पे डाली, अ, मतलब जेफ बेजोस ने कुछ, अ, किताबें वगैरह डाली, लिस्ट करी, उसको कस्टमर्स आए, यूजर आए, उन्होंने बाय करा। तो वो एक नॉर्मल प्लेटफॉर्म था जो एक आज की डेट का वर्ल्ड का लीडर ई कॉमर्स मार्केट प्लेस बन गया और जहां पर आज की डेट में दुनिया की हर चीज ज्यादातर बेची जाती है। तो ये दोस्तों एक हिस्ट्री बनाई गई जेफ बेजोस के द्वारा, जो आज भी वर्ल्ड में लीडर की तरह जाने जाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। दोस्तों अब हम जितना करीब आते जाएंगे उन कंपनीज के बारे में हमें पता लगता जाएगा जिनको आज भी हम जानते हैं और आज ये ई कॉमर्स दुनिया के अंदर लीडर्स हैं। तो अब हम 1998 की बात करें तो पेपैल को कौन नहीं जानता, वर्ल्ड की टॉप ई कॉमर्स, सॉरी प्ले मतलब पेमेंट गेटवे कंपनीज में से एक है जो इंटरनेशनल लेवल पे ग्लोबली डील करती है। तो जो पेपाल ने लॉन्च करा था अपना पेमेंट गेटवे, मगर उस समय वो मेजरली यूज करा जाता था ऑनलाइन वेंडर्स, मतलब जो, अ, कमर्शियल डीलिंग के लिए अगर इसको हम बोलना चाहें तो अदर कमर्शियल यूजर्स, तो ऑनलाइन वेंडर्स या कमर्शियल यूजर्स, अ, यूजिंग के लिए जो पेमेंट इधर से उधर करना चाहते थे उनको वो सर्विसेज देता था। मगर लेटर ऑन 1998 के बाद वो जनरल पब्लिक के लिए भी लॉन्च कर दिया गया था। तो इंटरनेशनल लेवल पे पेमेंट्स करना ऑनलाइन शुरुआत हो गई थी। बट दोस्तों जब हम बात करते हैं 1999 की, 1999 तो अलीबाबा एक प्लेटफॉर्म लॉन्च हुआ और जो अलीबाबा प्लेटफॉर्म था वो एक ऑनलाइन मार्केट प्लेस था। दोस्तों जब ये शुरू हुआ इनके पास 25 मिलियन डॉलर की फंडिंग थी और 2001 तक मात्र दो साल में 1999 में शुरू हुआ और 2001 में वो प्रॉफिटेबल कंपनी थी। अब हम बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों अब इनको कौन नहीं जानता, गूगल और शॉपिफाई की बात करते हैं जो आज की डेट में maximum online e commerce platforms की बैकबोन्स हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें 2000 के 2000 में एडवर्ड लॉन्च हुआ था, जिसको आज हम गूगल एड्स कहते हैं। पहले गूगल एडवर्ड्स कहा जाता था, अब उसको गूगल एड्स कहते हैं। तो गूगल एडवर्ड्स लॉन्च हुआ था, ठीक है, और पहली बार वो युग शुरू हुआ था ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग का, जिसके अंदर अपने आप में वो एक ऐसा पहला टूल था जहां पर ट्रेडिशनल जो रिटेलर्स थे, जो ऑफलाइन करा करते थे, उन्होंने ऑन ऑनलाइन ऑनलाइन खुद अपनी एडवर्टीजमेंट प्रोडक्ट्स वगैरह की करनी शुरू करी। दोस्तों तो यहाँ पर पहले लोग मार्केट प्लेसेस के थ्रू बेचते थे या ऑफलाइन बेचते थे, मगर गूगल एडवर्ड्स के आने के बाद ये युग शुरू हुआ कि जो नॉर्मल रिटेलर भी था वो भी अपने प्रोडक्ट्स को दिखा सकता था पब्लिक को, जो सर्च करते थे गूगल के ऊपर उनसे रिलेटेड प्रोडक्ट्स। तो सन 2000 से इस चीज़ की शुरुआत हुई थी एडवर्टाइजिंग की, ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग की, जो आज Google ads world wide use करा जाता है। और आपको तो पता ही है कि हम खुद गूगल एड्स की सर्विसेज अलग-अलग बिजनेसेस को मल्टीपल कंट्रीज में देते हैं, फेसबुक एड्स की सर्विसेज देते हैं। हम गूगल एड्स, फेसबुक एड्स, अलग-अलग तरीके के एड्स हम लाइव सिखाते भी हैं, तभी हम एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी कहलाते हैं। तो दोस्तों गूगल एडवर्ड्स 2000 के अंदर लॉन्च हुआ था, इसलिए कि नॉर्मल रिटेलर भी अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले कर सके, एडवर्टाइज कर सके और जो सर्चर्स आ रहे हैं, जो उसकी तलाश कर रहे हैं, उसको बाय कर सके। अब हम बात करते हैं 2004 की। 2004 के अंदर शॉपिफाई लॉन्च हुआ। तो दोस्तों शॉपिफाई ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जिससे आप एक ऑनलाइन स्टोर बना सकते हो। ये एक जगह है जहां पर आप अपने प्रोडक्ट्स को शोकेस कर सकते हो और इसके अलग-अलग फीचर्स की मदद से आप ई कॉमर्स में सक्सेसफुल होना, अपने ई कॉमर्स स्टोर्स बनाना, उनकी ट्रैकिंग करना आज की डेट में बहुत इजी हो चुका है। तभी ये वर्ल्ड वाइड यूज होता है। और 80% जो ब्रांड्स हैं वो आज की डेट में शॉपिफाई को एज अ प्लेटफॉर्म यूज करते हैं। शॉपिफाई की आपको एक खासियत बताऊं दोस्तों, जैसे कि आपको इस कोर्स के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। हम आपको वर्डप्रेस के ऊपर कैसे एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाते हैं वो प्रैक्टिकल सिखाएंगे। हम आपको कैसे शॉपिफाई के ऊपर आप एक अपना खुद का स्टोर बना सकते हो वो भी प्रैक्टिकल सिखाएंगे। एक और तरीका होता है कि आप एक थर्ड पार्टी कंपनी हायर कर लो, जो एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है, वो आपके लिए कस्टमाइज डिजाइन, कस्टमाइज आपका प्रोडक्ट या ई कॉमर्स पोर्टल बनाए। अब इतने साल, क्योंकि 15 साल से ज़्यादा तो मेरे को इस इंडस्ट्री में हो गए, मैंने इस पूरे टाइम में देखा कि मैक्सिमम लोग जो सिर्फ अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, जो सिर्फ चाहते हैं भाई मैं अपने शांति से प्रोडक्ट बेचूं, वहां से इनकम करूं और अपना बिजनेस व्यापार चलाऊं, वो फंस जाते हैं कि कैसा स्टोर बनेगा, क्या टेक्नोलॉजी यूज होगी, जिसके बारे में उनको अ ख ग भी नहीं पता। भाई वो सॉफ्टवेयर डेवलपर थोड़ी ना है। और अलग-अलग कंपनीज अलग-अलग कोडिंग के तरीके, फिर उनमें एडवांसमेंट आती है, चीज़ें चेंज होती हैं, उनको मैनेज करना एक हेक्टिक बन गया था। तो उसके लिए ही शॉपिफाई एक समझ लीजिए एक ready to use e commerce platform आया। आज जिसको भी ई कॉमर्स की वेबसाइट बनानी होती है वो शॉपिफाई पे अपना स्टोर क्रिएट कर सकता है, जो कि अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम इसके ऊपर वर्डप्रेस के ऊपर, शॉपिफाई के ऊपर प्रैक्टिकल ट्यूटोरियल्स, पूरा का पूरा स्टोर बनाना आप लोगों को सिखाने वाले हैं, ताकि आप इजीली फ्री में वो चीज़ें सीख पाओ। तो वो आप बनाना सीख लोगे। अब लोगों ने फटाफट अपना स्टोर बनाना शुरू करा और वो जो एक्चुअल में चाहते थे, बिना किसी टेक्निकल परेशानी के, बिना किसी होस्टिंग सर्वर की परेशानी के, बिना मोबाइल फ्रेंडली, डेस्कटॉप फ्रेंडली, ऐसे करो वैसे करो, इन सब के पचड़ों में पड़ने के बजाय फटाफट स्टोर बनाओ, गूगल या फेसबुक एड्स के थ्रू एडवर्टाइजिंग करो, या सोशल मीडिया की पावर यूज करो, या एसईओ यूज करो और अपना माल बेचो। अब दोस्तों 2005 में अमेजॉन अपने यूजर्स के लिए और नए कस्टमर्स को एक्वायर करने के लिए लेकर आया एक अमेजिंग प्लान, जिसको आज हम अमेजॉन प्राइम के नाम से जानते हैं। दोस्तों इसमें एक एनुअल फीस होती है जो टाइम टू टाइम बढ़ती घटती रहती है, जो भी ऑफर निकालते हैं उसके हिसाब से। और वहाँ पर अगर वो आप उनका सब्सक्रिप्शन ले लो, वो फीस पे कर दो, तो आपको 2 डेज के अंदर डिलीवरी मिलती है प्रोडक्ट की, वो भी फ्री। उसके ऊपर कोई शिप-, कोई डिलीवरी चार्ज वो नहीं लेता आपसे। अब हम बात करते हैं 2005 के अंदर एक अमेजिंग वेबसाइट इट्सी लॉन्च हुई थी। और दोस्तों ये पहली ऐसा मार्केट प्लेस था वर्ल्ड में जो क्राफ्ट्समैन, जो, जो हाथ के कारीगर होते हैं, हैंडीक्राफ्ट्स हो गए, क्राफ्ट्स बनाते हैं, होममेड, अ, जो गुड्स बनाते हैं, उनके लिए एक हब था। इवन आज की डेट में जो इट्सी है, आर्टिस्ट जो लोग आर्ट वर्क बनाते हैं, क्राफ्ट बनाते हैं, हैंडीक्राफ्ट बनाते हैं, और बहुत सारी कई कई अब तो उसके अंदर कैटेगरीज आ गई हैं, उसके लिए एक हब है। और one of the most popular site है ये अमेरिका के अंदर, और आज की डेट में ग्लोबली भी ये बहुत फेमस है। 2008 में दोस्तों आया था ग्रुपऑन। ग्रुपऑन एक ऐसी कंपनी जिसने एक ग्लोबल मार्केट प्लेस बनाया, जिसने कनेक्ट करा सब्सक्राइबर्स को to local merchants through deals and promotions. हम सबको स्नैपडील के बारे में पता है वो कैसे शुरू हुई थी। स्नैपडील एग्जैक्ट कॉपी थी ग्रुपऑन की। ग्रुपऑन क्या थी? एक मार्केट प्लेस जहां पर अलग-अलग ब्रांड्स, चाहे वो होटल्स हों, स्पाज हों, या, अ, कोई भी, अ, मतलब शॉप हो, शोरूम हो, कोई भी ब्रांड प्रोडक्ट, उनकी डील्स यहाँ पर आप जाके देख सकते थे। वो डील्स आप यहाँ से बाय कर सकते थे और उनको वहाँ पर अवेल कर सकते थे। तो ये बहुत ही हिट चीज़ लॉन्च हुई थी, जिसकी कॉपी स्नैपडील के तौर पे हमने जब स्नैपडील लॉन्च हुआ था वो एक्चुअल में इसी, अ, मॉडल के ऊपर बेस्ड था। बाद में वो एक, अ, मार्केट प्लेस बन गया अमेजोन और फ्लिपकार्ट वगैरह की तरह। खैर हिस्ट्री में बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं।
अब हम अगर बात करें 2009 की, तो 2009 में शॉपिफाई की तरह बिग कॉमर्स आया। बिग कॉमर्स भी एक प्लेटफॉर्म है ई कॉमर्स वेबसाइट्स के लिए, ऑनलाइन स्टोर्स बनाने के लिए। अब ये एक ऐसी कंपनी थी जो 100% बूटस्ट्रैप थी और इस ये कंपनी शॉपिफाई की तरह ही थी और यहाँ पर कोई ट्रांजैक्शन फीस नहीं लगती। देखो प्लेटफॉर्म फीस या अदर फीस वगैरह तो चीज़ें लगती हैं, शॉपिफाई में भी लगती है, इसमें भी लगती है, बट शॉपिफाई ट्रांजैक्शन फीस भी लेता है, ठीक है, बट वो बिग कॉमर्स में नहीं है। और बिग कॉमर्स भी एक पॉपुलर नाम है अगर हम ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स की बात करें, वो 2009 में लॉन्च हुआ था। बट अगर हम पॉपुलर और नंबर वन की बात करेंगे तो आज भी शॉपिफाई ही है। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, 2011 के अंदर 2011 के अंदर गूगल वॉलेट लॉन्च हुआ था और ये पहला डिजिटल पेमेंट का ऑप्शन था, तरीका था पेपाल के बाद, ठीक है, जो कि ग्लोबल लेवल पे पेमेंट्स को आ, मतलब मंगवाने भेजने करने के लिए यूज करा जाता था, जिसको आज की डेट में गूगल पे के नाम से ग्लोबली जाना जाता है। अब हम अगर बात करते हैं फिर दोबारा 2011 की, तो फेसबुक एडवर्टाइजिंग जो आज की डेट में one of the most popular तरीके हैं अपने एडवर्टाइजिंग करने के और अपने सामान को बेचने के एडवर्टीजमेंट के थ्रू। तो फेसबुक अपने अर्लीएस्ट, मतलब फेसबुक उस समय शुरुआती दौर में था एडवर्टाइजिंग के, जब उसने लॉन्च करा था कि हाँ अब आप फेसबुक पे भी एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं। उससे पहले तो आप एक सोशली बस उस प्लेटफॉर्म को नॉर्मली यूज़ करते थे अपने कनेक्शंस, अपने लोगों के संग मिलने, बात करने, इंटरेक्ट करने के अंदर। और यहाँ पर उन्होंने फिर एक बिजनेस पेज दिया था, ठीक है, और जहाँ पर मतलब जो एडवर्टाइजर्स जाके चीज़ों को बूस्ट करना, ऐड चलाना, ये सब चीज़ें इनिशियल लेवल पे 2011 में फेसबुक बिजनेस पेज से शुरू हो गई थी। अब करते हैं दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे 2017 की, तो 2017 में शॉपेबल इंस्टाग्राम लॉन्चेस, इंस्टाग्राम ने लॉन्च करा, ठीक है, मतलब एक integration with BigCommerce that allowed users to create an image of a product and immediately go to the product product page and online store. तो यहाँ पर बिग कॉमर्स और इंस्टाग्राम ने एक टाई अप करा लोगों के लिए कि ताकि वो अपने प्रोडक्ट्स वगैरह की uh, को लिस्ट कर सके, उनको उनके पेजेस वगैरह क्रिएट कर सकें और लोग वहाँ पर जो यूजर्स हैं क्लिक करके उन चीज़ों को बाय कर सकें। हर एक प्लेटफॉर्म, चाहे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो या कोई और प्लेटफॉर्म हो, दोस्तों हर किसी को इनकम चाहिए होती है। और इनकम कहाँ से आती है? वो एडवर्टाइजिंग की दुनिया से आती है, बिकॉज हम सबने एक मीडिया की दुनिया के अंदर है। हम एक आ, हम बात करें तो हम मार्केटिंग की इंडस्ट्री के अंदर हैं, चाहे वो गूगल है, फेसबुक है, ऑर्गेनिक हो रहा है, पेड हो रहा है, कैसे भी हो रहा है, मगर ये सब क्यों करा जा रहा है? इन सब चीज़ों के लिए पैसा कहाँ से आता है? पैसा कर पे करती हैं कंपनीज जो अपने प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करती हैं, और प्रोडक्ट्स एडवर्टाइज करती हैं, लोग खरीदते हैं, उनको वहाँ से पैसा आता है। इसी सिस्टम से पूरा इंडस्ट्री चलता है, चाहे वो बीटीएल हो, एटीएल हो या डिजिटल हो, क्योंकि जब तक किसी भी प्लेटफॉर्म को एडवर्टाइजर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है, और उनका माल नहीं बिकेगा, रेवेन्यू नहीं आएगा, तो कैसे वो मतलब ये सिस्टम काम करेगा। अब दोस्तों 2017 की अगर हम बात करें तो साइबर मंडे सेल ने सिक्स सिक्स बिलियन डॉलर की मतलब जो एक बेंचमार्क है उसको अचीव करा, उसको क्रॉस करा। अगर हम बात करते हैं जो साइबर मंडे सेल था, इसने नया रिकॉर्ड बनाया था, एक्सीड करके 6.5 बिलियन डॉलर को भी क्रॉस करा था, जो कि 2015 में जब वो साइबर मंडे सेल आया था उसका एग्जैक्ट डबल से भी ज्यादा। अब दोस्तों फाइनली 2020 जब पेंडेमिक आया, कोविड आया, ठीक है, स्थिति बिल्कुल ही बदल गई, बिल्कुल ही बदल गई। स्पेशली अगर हम इंडिया की बात करें तो दोस्तों शायद कोई बिजनेस जो 4 साल, 5 साल, 10 साल बाद सोचता कि वो ई कॉमर्स जाए, सेटअप करे, तो वो सब चीज़ें तो हमने खुद देखी हैं कि कैसे सारे बिजनेसेस नए पुराने भागे एकदम से ई कॉमर्स की तरफ, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की तरफ। तो अब कोविड की वजह से जो ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस थी उनमें 77% का इंक्रीज देखा गया। आप सोच सकते हैं कितना। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो स्टडी जो स्टडी शो करती है कि मई 2022 में ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस तो 77% के हिसाब से बढ़ी थी, मगर साथ के साथ जो ई कॉमर्स में जो ट्रांजैक्शंस हुई उससे जो रेवेन्यू जनरेट हुआ, जो सेल जनरेट हुई एक्चुअल में, वो 82.5 बिलियन डॉलर्स की थी। कितना ह्यूज फिगर है दोस्तों ये। और अब अगर हम बात करें एट लास्ट, क्योंकि अब हम एंड में आ गए हैं हिस्ट्री के, बिकॉज हमने 71, 1971 से शुरू करा और अब हम 2021 से टिल नाउ आ चुके हैं। तो दोस्तों एक और बड़ा मूव आया था 2021 में जब बाय नाउ पे लेटर का ऑप्शन आया। तो दोस्तों बाय नाउ पे लेटर इसने लोगों को और ज़्यादा पुश करा कि वो ऑनलाइन चीज़ों को खरीदें, इससे और ज़्यादा इंडस्ट्री के अंदर बूम आया। और हर साल हम कुछ ना कुछ देखते आ रहे हैं, टेक्नोलॉजी वाइज कंपनी कुछ लेकर आ रही है, प्लेटफॉर्म वाइज कि इस इंडस्ट्री को बूस्ट दिया जा रहा है। अब तो इंडियन गवर्नमेंट भी हमारी जो डिजिटल इकोनॉमी है उसके ऊपर पूरा का पूरा फोकस हमारी गवर्नमेंट का है। तो आप सोचिए, लोग कहते हैं कि ई कॉमर्स में बहुत भीड़ हो गई है, बहुत ट्रैफिक हो गया है, इसमें अब सेल नहीं आती, या इसमें हम अब दूसरा कोई फ्लिपकार्ट नहीं बन सकता या कोई और बड़ी कंपनी नहीं बन सकती। दोस्तों तरीके बदल सकते हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट आइडियाज नए लेकर आने पड़ेंगे, बट इस इंडस्ट्री में आज भी इतना पोटेंशियल है कि आप मिलियन बिलियन डॉलर कंपनियां खड़ी कर सकते हो या सक्सेसफुल करियर बना सकते हो।
उसकी शुरुआत आप कर चुके हो क्योंकि आप पूरा कोर्स सीख रहे हो और एंड तक इस कोर्स पे बने रहना, अच्छे से सीखना और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और क्या आप ये कोर्स पूरा सीखोगे। लिखिए कमेंट सेक्शन में yes I will learn full course, yes I will learn full course, yes I will learn full course, क्योंकि मैं आपके कमेंट्स का जवाब दूंगा और अगर आप हमारे संग इंटरेक्ट करेंगे तो इससे भी ज़्यादा दमदार कंटेंट वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you.